जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी अनंतम शुक्राना आज लाइफ सच्छंग आने देने का बहुत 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 शुक्राना गुरू जी इस लाइफ समझा कि मैं आपकी महिमा का सकूं उसके लिए बहुत बहुत शुक्राना ज जाइगुरुजी। जाइगुरुजी। संगाजी। σब्सक्राइच.. जाइगुरुजी। سब्सक्राइज। को मेरा Happy New Year और सभी को गुरुजी अपनी चौशेज ब्लेसिंग्स दें सबको सेफ रखें आज सबसे बड़ा शुक्राना गुरुजी का कि हम सब को हमाई फैमिली को सेफ रखा करोना फ्री रखा 2020 सब लिए बहुत बारी गया और कियों ने अपनों को खुया कियों बहुत कुछ खुया और कियों ने बहुत कुछ सीखा इन्साइक 2020 ने हमाय को जो सिखाया उसको अगर हम कौण करा जाएं ठजी तो हम यह रिलाइस करेंगे कि कम में जीना सिखाया और आज 2021 का मेरा पहला लाइफ सच्छंग है तो मेरी तरब से आप सभी संगर जी को वेड़ी हापी नुई येर गुरु जी ब्लेस्ट यू विद लॉट्स एंड लॉट्स ओ लेसंग और सब खुश रहें आज का सच्छंग हम संगर जी अपने सब्सक्राइब से अपना सथ स्टार्ट करेंगे गुरू मंत्र के साथ तो प्लिज आप सब मेरे साथ साथ जरूर बुलेगा है बुरू रब्रम्हा गुरूर विष्णु गुरूर देवो महेश्वरा गुरूर शाख्षात परंब्रम्हा तस्मई श्री आपका जी आपके गुरुवे नमाः ओम नमस्षिवाई शिवजी सदासाहाई करता पूरक निर्भो निर्वेट अकाल मुरत अजुनी सेभं कुर परसाथ जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच अजय गुरु जये गुरु जये गुरु जये गुरु जये गुरु जये गुरु झ्यवार काया खाया हम सब को और मेरे अपिए खाया चारय को दूरु driven अपने छरण में रखते हैं अपने संगत में रखते हैं कम वोट में गुरू जी हमेशा हमारे साहत हैं but हम आयको उनसे क्नेक्टिवीटी बनानी आनी चाहिए जय गुरू जी जाय गुरू जी सारहे प्यार गाई संगर जी एक अभी एप्या तो अल-गूण क्योंकि 2021 का मेरा पहला सत्संग है तो मेरे इस निकला और जैसे आपने अगर मेरे पहले सत्संग देखे होंगे तो उसमें मैं हमेशा जब भी मैं लाइव सत्संग करने वाली होते हूं तो मैं गुरुजी से करते हूं कि मुझे कुछ इंडिकेशन दो कि मुझे किस बारे में बात करना है तो मैं पर एक बड़ा अच्छा मैसेज आया जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूं उसमें था the message goes in English मैं उसको हिंजी मैं भी फेर convert कर दूँगी one medicine does not work for all some same way Guruji's message is not same for everyone you don't need to teach other sangat just narrate your satsang and the right message will go to whoever needs to hear it focus on your connection with Guruji make direct connection जै गुरुजी gratitude always संगत जी यह बहुत अच्छा मैसेज में पास कल आया क्योंकि मैं यह सोची दी कि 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 जब लाइस सचंग होते हैं तो हमें क्या बोलना चुछी है तो यह चीज में पास जैसे संगत आंटी और अंकल के में पास होनाते रहते हैं और में को काफी सारे संगत आंटी पूछते हैं कि यह वाला मैसेज जब मैं पढ़ती हूं यह वाला मैसेज जो मैं पढ़ता हूं मुझे ऐसा लगता है आपको अगर ऑपको एसे लगते हैं कि अपने मोबाईल खोला या और मेरे गुरूप में है गुरुची वाले में तो कई बार में पासर मैसेज आते ही अठीद हम यह एंप सामने का आपके साथ अपना सथन देड़ करने वाले हूं वे वह भीज़ करें वह उप्र हमारे उपर जुआ इता है वह हुना जाहिए जो हम अपनी जिन्द है कितना होजार था आपके साथ अपना सत्संग जो शेयर करने वाली हूं वो शुक्राने का सत्संग है बहुत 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 बढ़ा शुक्राना है अगर मैं आप सब के सामने जिन्दा बैठी हूं तो वो गुरु माराज की ही ब्लेसिंग है क्योंकि मैं ऐसी सुच्वेशन में फस गई थी अभी तो उसमें संगत हैं उनके साथ ही बायकार गई थी तो वहाँ पर जाके मैंने जब देखा उसके लिए भी एक और शुक्राना क्योंकि आप सब की इतनी ब्लेसिंग्स मेरे पास आई और मेरे मदर के लिए जिन्नों ने भी मेरा लास सत्संग 8 डिसेंबर वाला सुना था तो आप सब की अपसलूटली फाइन और गुरुजी की कृपा से मेरे मदर को सेकेंड लाइफ मिले तो वह भी गुरुजी को फॉलो करते हैं सबसे हिरानी वाली बात यह हुई संगर जी की इस बार मेरे फादर ने मेरे को गुरुजी के बार मेरे में पूचा और में इतना अच्छा लग क्योंकि पहले ममी और गुरुजी से अच्छा जाएब गुरुजी के पूचे जी अच्छा वह जाओंगा तो यह वाली बात भी काफी अंकल आंटी में पार जसे और कॉल आता है कि हमारे अंकल नी मानते है या हमारी फैमिली में और को इम बानता निया है सिर्फ मैं करती हूं तो उन से हाथ जोड़के मिली हिक रिक्वेस्ट है कि हमारे को किसी को भी अफ। संगर जी प्रेशर लाइज मी करना टो तो करना ही नहीं है और को ऐसमें तो आगर अहनों को नहीं ना बच्यों को जो जितना कर रहाएं अतना काफी है तबसे बड़ी ब तो फील ब्लेजड की अटलिस्ट हमारे को नहीं रोका जारा बट आप गुरुजी से अरदास करते रहें कि गुरुजी प्लीस मेरी फैमली को भी आप अपने साथ जोड़े तो जब गुरुजी को जोड़ना होगा तो अपने आपी जोड़ जाएंगे जाली सबीड़ी को जाने का को तो मैं गुरु जाहिए तो अब होगी दुख सबी आप घढ़े जाने का तो मैं घर ऑख शका है जो ciao तो अभी सेफ नहीं है और मैंने बड़ा सुना है कि आप तो अपनी संगत के लिए Mercedes भेजते थे तो मैंने काई पता नहीं यह सही है या नहीं और जब जिन अंग्रला आंटी के साथ मैंने जाना था तो अगले दो दिन में में तो मैंने और मैंने च yapıl Rich सुने यह जीख तो मैंने पास नंका फोन आया कि दो गाड़्या जाहीं है पैली कई जाएगी कर दो डिक तो जिए मत Jackie कंगा के सब्सक्राइब करते हैं और मनीमन बड़े खुश हो रहे थी कि आप कितने जल्दी बाते सुन लेते हो और सचे मन से सचे भाव से की वी जो भी आपकी प्रेयर होती है वह हमेश्या पूरी होती है कि गुरुजी हाथ जोड के अरदास सुनते हैं पर आप शर्त है कि आपको उनके विश्वास होना चाहिए तो जरूर सुनते मेरा परस्नल एक्स्वीजन से अच्छा तो जब हम वापिस आ रहे ते तो अंकल आंटी की कार में जगा नहीं थी तो आ जब हम सब कुछ गुरुजी पे थोड़ देते हैं तो अपने आप थिंग्स फॉल ऑन देरों प्लेर्स प्लेर्स बिकुजी की टाइमिंग अपनी है हम अपने दमाग दोड़ाते रहते हैं कैसे होगा क्या होगा तो आतवे तो I was not comfortable in train पर आपसी में जब शताब देली की तो फटा फट अगले दिंग की प्रेंकी देकर भी बुक हो गई तो मैं थीक है जए गुरुजी तो and I was very confident कि अगल मैं जा रही हूं तो गुरुजी मेरे साथ है तो मेरे को ना कुछ करना है ना मेरा कुल भी I am safe you know I had this in my mind and जब मेरे पेरेंस मेरे को छोड़ने आये दोनों म अपार्टमेंट में मैं बैठी थी तो मेरे पीछे ना कुछ लेडिस बैठे थे दो लेडिस और उनके बच्चे थे तो मैं भी बैठी अपना तो जब धीरे-धीरे जब ट्रेंग जाने का टाइम हुआ फाइव क्लॉक तो ममी रही भार हो रहे थे में अंदर क्योंकि वह ए कि सम्थिंग इस रॉंग सम्वेर तो कि मैं ने देख तो लिया था कि आसपाद मुझे पॉजिटिव एनर्जी फील नहीं हो जब ट्रें चली तो थोई देर तक तो मेरे पीछे जो दो लेडिस थी वो उनकी आवाज आ दी थी तो थोई देर बाद लेडिस के आनी बंद हो अभी तो मैं ने ऐसी भाने से ना कुछ उपर से निकालने के बाहने मैं ने उपर करके पीछे ज़ेखा तो लेडिस महां पे दो हटे गटे आगे वेरी वैल बिल्ट आगी बैठे वेटे दो और संगा जी इस पूरें कंपाटमेंट में आगे पीछे ऑर यह तिंक अगे ने कोई लेडी नहीं उस पूरी बोगी में और इट वस फिल्ड विद विद लेडी नहीं तो मेरे मन में एक घबराट से लगई कि कोई भी लेडी नहीं है और आसपास यू नहीं कोई हल्चल भी नहीं दिख रही थी कि अब मैंने अपने अपने फ्रेंड को सब पूशेते काप होची काप होची तो मैंने मोबाइल पर टाइप करा कि I am the only lady in the bogey and I think I am the only Hindu also तो फिर उनका जो मैसेज आया उनका यही था कि तू जाधा बात मत करना किसे से और अपने में ही मस्तर है तो and then I decided that I will not eat anything from the train I will not drink anything मैंने वो जो बेंडर सा रहे थे उनका कुछ नी किसी तक कुछ नी थी रहा ममी ने जो दो रोटिया नी थी मैं उसी पर टिकी वी और I started you know doing manthuja मैं का Guruji आप मेरे अंसंग हो ना मुझे नी पता में को बड़ा एक उनका कॉंफरडेबल हो रहा है तो जब आपके वी तो अग्पार्टर में एक वाज़े लेडी सुना तो यू फिल कॉंफरडेबल वो पूरे आजमों से भरी और पता नी मुझे ठीक नी लग रहा था तो जब वो टिकेट चेक करने आये अंकल जोते टिकेट टीटी तो मंतर जाब कर雜ाब करने तो हुआता था कुछ आया मैं तो इनका हमि को पर ऑफ जोते टीकेटेन और हन्याम सर्डा करने था टीए इनका ऑनल से टी हैं सिराधा थाल वाजादा में तो प्लीज हम बां का पर में जाया है एक सफिए ना नीज में आया है ज़िए मेरा खालते संद्र जी सच में बिलीव मी वह जो चमतकार उस वक्त हुआना अभी भी मेरे गूसबफ दार है क्योंकि जब आप टोटल सरेंडर कर देते हो ना तब गुरु जी तेक्सा स्टैंड पो यू तो उस वक्त all of a sudden पीछे से वाद आती है गांषीी नमर दस मैंने कहुं है कोई दिकता तो मैंने कहा कोई दिकत तो मैंने १ची तो सब ठीक है तो वह उस वक्त उनने पूज के वहां से वह चले गए तो मेरे मन में थोड़ा सा यूनों अपने पुलीस वालों को भेज दिया यहां पर जतनी बैठे तो देनों की यूनों अधर अच्छा थोई देर हुई तो वह जो आदमी थे ना गोगी मों इधर दो चलना साइट हो है तो है इस सोचली अरी में तोयह भाटो हए तो मेरी माय पूली जूशल करो रहा है दो इसक लाष सेलना सुनें ज़ड़ा लना के दिलनी वालों के में जुक्ता होए तो जुद आव को मैंन दिजसरा होगी अगर मैं मैंक गो हुआ दिल्ली को अपनाद भी मेरे जरूरत है मेरी फैमिजी को मेरी जूरुत है तो तर फिर से दो पुलिस वाले में सीट के पास आये और अप डूनों को बड़ाया कि आप बढ़े जाके बैठा है और संगर जी पूरी जर्णी में वो दोनों प्लीस वाले मेरे सीट के बिल्कुल ऐसे खड़े और बीच में मैं वेटी वी ती और मैंने गुरुजी का इतना शुकराना किया गुरुजी थैंक यू सो मच आपने वो प्लीस वाले भया के रूप में आके मेरी रक्षा करी और ज जाए पास मेरी सीट के बापर बैठे रहे ही रहते थे बल्कि मैंने उनको बिठा जया जाए पकव तक खड़े रोगे तो आप लिए बैच जाओ तो ऐसे है गुरुजी हमारे जब उनकी संगर्थ किसी भी प्रॉब्लम में होती है और अगर आप सचे मन से गुरुजी को ब करो सब्सक्राइब, आप पर मैं मम permitir में ढ़ने करने तो मुझे लगहों तो तो मिरे जो होते हैं तो मैंने अब मेरे मंदिर मेंग हमारे मंदर स्वा rightly और नो तो जो भी मेरा आंसर होता है तो मैं पर्चियां ऐसे शफल करके डाल देती हूं पर्ची संगर जी आप करके देखना जब भी आप किसी प्रॉब्लम में हो तो ऐसे ही ट्राय करना क्योंकि फर्स्ट पर्ची जो होती है यह तो यह नो तो नो और वही गुरुजी का अं जब जब मैंने उस चिट के अपना कदम उठाया वह हमेश्या सही गया तो शुक्राना गुरुजी का बहुत-बहुत कि टाइम-टु-टाइम वह मुझे गाहिर करते रहते हैं और संगर जी जब मैं नहीं नहीं जूरी थी ना गुरुजी के साथ तो तब बाते समझ में नह कैसे होता है क्या होता है यह मेरे साथ ऐसे क्यों कर गहें रहे हैं उनके साथ मैंने कुछ बुरा नहीं किया बट अग्ड़ तो धीरे जीरे मेरी लाइफ में एक-डो अंकल और ऐंटी ऐसे बेजे जिनको बता है कि मैं किस टाइफ की लेडी हूर मुझे कैसे समझाना है तो को जब स्टेंग से में मेरी अगुझ calendar नहीं अनुट धूं के मिनंदा होती है इतनी निंदा होगी खोड़ा इ bulik इनी निंदा होगी क्या परिशान हो जाओगे अब जाके मुझे वह समझ में आता है जब भी हमारी कोई भी निंदा कर तो वो हमारे ही भला कर तो बहुत बहुत थैंक्यू करना चाहिए और मेरा दिल से उनको थैंक्यू क्यूंकि उसको समझ में नहीं आया और आज भी गुरुजी की कृपा से अभी भी कुछ ऐसे संगत है जिनके मेरे साथ कॉडिनेशन नहीं बैठती बट अब यह चीज मुझे समझ में आती है कि अग आपके भले के लिए अगर सारी निंदक खतम हो जाएंगे तो फिर आपके करम कैसे घटेंगे तो इसलिए जो आपकी लाइफ में होने चाहिए उनको गुरुजी कभी आप से दूर जाने नहीं देंगे और जो आपके लाइफ में जरूरी नहीं है या उनका जो परपस आप की लाइफ में वह अगर खतम हो गया है तो उनको गुरुजी आपके पास नहीं आने देंगे यह मुझे बहुत अच्छे से सावज में आ गई है बहुत बहुत शुक्रारा गुरुजी का क्यूंकि मैंने नोटेस किया है कई बार फोन बज़रा होता है तो मन में आ जाता है अधा फोन ना उठाई और सच में मुझे बात नहीं करने देते और जब किसी संगत जी को कुछ मेसेज देना होता है तो मन में इतनी स्ट्रॉंग वाइब्रेशन आती है मेरे एनुफोन कर एनुफोन कर एनुफोन कर एनुए गल दस एनुए मेसेज दे तो अभी परसु की अधाने आप के साथ शेयर करती हूं मैं किचन में खाड़ा मना रही थी और इतनी स्ट्रॉंग वाइब्रेशन गुरुष संकर जी माको पता नहीं सकती इतनी स्ट्रॉंग वाइब्रेशन की वह महामरतुंजे जाब के उपर था की महामरतुंजे जाब थर्जे ग्रुप मे है तो मेरा जो खुर्णी कर पास हमारा थर्जे ग्रूप यार्ट बीज पी यह जो आउडियो कि यह जो किसके लिए लवा रहाएं बसे जी मेसेज देखने हैं प्लीज में प्लीज उसको डाउल्लोड दो कि आपने घर पर अपलग आप लगाए और संकर जी इतना अच्छा अच्छा लगा मुझे शामतर मेरे पास हंड्रेड में मेसेज़ थे कि आउंटी थैंक्यू सो मच आपने यह ग्रूप में डाला और हम इतने प्रॉब्लम में थे कि यह महामितुन जैज आपका जो पूरा नरेशन की वह क्यों होता है उसकी सिग्निफिकेंस क्या है और वह सु दुखी थे वह सुख्राणा मेरा नहीं शुक्राणा तो मालिक का करो उनोंने मेरे मांड में थाट डाली तो मैंने वह ग्रूप में शेयर कर लिया था ते जब हम अग्रूप में सेज़ देते हैं बट शर्ट यह कि हमारे को वह समझना आना चाहिए और हमें यह पतों होना कि किस मैसेज को कैसे डिलिवर करना है आज सुखी आंटी का में बड़ा अच्छा मेसेज आया और मैं आपके साथ को शेयर करती हूं वह कहते है ब्यूटी इस अब लिविंग यूर लाइफ बिंग हैपी विद यॉर्सेल इंसाइड और आउट और नाट वर्रिंग अट वर कि दुसरे मारे भाएं में किया सोचते हैं और हम यह बूल आते हैं हम अपनी लाइफ को चोड़किए हम डूसरों परावचों करने ब संस वाथ ना में चले मैं कर दे पा सब्षार्ण फिर इसी असमंज में हम संगत कम और भीर जादा इखटी कर लेता है तो संगत जी प्लीज हाज जोड के रिक्वेस्ट है कि आप जब भी सत्संग करें तो इस आप हमारी को लोगों को लोगों को खुछ नि करना कि यह नराज नहीं हमें हमारे गुरू को खुछ करना है और जब हमारा गुरू खुछ है तो संगत अपने आप खुछ होगी जो संगत जी अपने घर पे सत्संग करते हैं तो प्लीज आपके मन में जिन भी संगत जी बहावा है इनको बुलाना चाहिए उनको बुलाना चीए तो आप उनको इनवाइट भेज़िए जरूब जिए नहीं को प्राइब भर गए तो जो हमारे घर में नेगिटिविटी आप डेकोरेशन करते हैं रंगोली बनाते हैं रवर्स टेप और नेगिटिविटी आफ अवर हाउस जब भी जब हम सत्संग करते हैं तो एक चीज़ जब हम किसी सत्संग में जाएं तो फूल लुद भी जब हम सत्संग करें तो जो भी आप अरेंग्मेंट करें या जैसे भी करें अपने पूरे भाव के साथ करें घुरु जी सिर्फ भाव देखते थे वह यह नहीं देखते थे कि कितनी बड़ा तुमने अपना अपना गरभार की डेकोरेशन की है वह सिंप्लिसिटी क साथ रहते हैं और गुरु जी तो सिर्फ और सिर्फ भाव देखते हैं आप भाव से उनके उनका एक सोफा भी अगर डेकोरेट कर दोगे तो उसमें भी वह आपको कुथनी उससे भी ज्यादा ब्लैसिंग देंगे क्योंकि जो आपके मन के अंदर से जो भाव निकलते हैं व आपके घर के बार या कितने कमरे बर गए उसकी जगे आप संदत को जरू बलाएं और उतना बलाएं जितना आप हैंडल कर सकें दूसरा यह पॉइंट मैं बहुत टाइम से सोच रही थी आपके साथ डिसक्रस करूंगी इस अबाउट अम्रित वेला और अम्रित वेला से रि आपके फोन आए एक आटी है उमा अंटी तो उन्हों ने मेरे को फोन करके बोला मेरे फेस्बुक पर भी लिखा था फिर बाद मेरी बाद भी उनसे तो संद्र जी एक चीज में बहुत हम्ली आप सबसे हाँ जोड़के रिक्वेस्ट करना चाहते हूं कि प्लीज किसी भी व संद्र जी बाद में पडिए अप कर दिया मुत हूं कर दो कर देखे दो समय थre declarامता ओफिर बैस्वेस्ट का बेलीज कष्यान सामयो इता है कंड़ियों कि वियुक्त नहींके इनिप पासे रिक्तितों कि तो देखिए नहीं पईए हमारे समया रहा युक्त में टीया के में कोई प्लियस नहीं है तो अम्रित विला से यह बात थी कि पीछे काफी में पास मेसिज़ भी आये कि अएल्टी हम अम्रित विला कैसे करते हैं और अम्रित विला कब करते हैं फिर उनको मैंने अधिया बेजी और फिर में पास जब जो यंग संगत जो अमरिटवेला नहीं कर पारे वह डिप्रेशन में आइड नॉट अंडर्स्टांड बाट डिप्रेशन में क्यों और फिर उसके थोरेजम बाद मैंने वह अलगा अंटी का भी वह था ऑडियो डिलेटेट टू अमरिटवेला फिर रिंकुजी का जो अमरिट अमरिटवेला को लेकर जो यंग जेनरेशन में वह डिप्रेशन में क्यों है कि अब आते मुझे समझ में नहीं आया फिर एक में सत्संग पर गई तो आपे शंजे अंकल अपना सत्संग शेयर कर रहे थे और उन्हेंने बोला कि अमरिटवेला जिसको भी करना है जरूरी नह तो आप जब भी बैठो वही आपका अमरिटवेला है तो इस यह एक दो और आंटी के साथ मेरा डिस्कॉर्शन हुआ तो संबडी वॉस इन दा फेवर कि भाई जो रात को तीन से छे करते हैं वह गलत होई नहीं तो यहां पर संगर जी हार जोड़के प्लीज रिक्वेर्ट बात होई नहीं रहा हो रही है कि डिप्रेशन में नहीं घाना जो संगर जी टीटूश कर सकते हैं करें अब जो ओवरनाइट की ड्यूटी तो उसमें डिप्रेशन वाली कोई बात नहीं है आपका और आपके गुरू का जो कनेक्टिविटी टाइम है वही अम्रेट वेला है अगर आप दुपैर में बैठके पार्ट कर सकते हैं तो आप दुपैर में करिए अगर आप आपको जब भी कंफरेबल हो आप करिए पर में आप पार्ट करिए तो जब जब जागो तब सवीरा आपने सुना होगा तो जब अंकल का मैंने सट्संग सुना तो मुझे लगा है आप मेरा आंसर दे जिए आपको सही राद रिखाई कि हमें डिप्रेशन में नहीं जाना कि हम अमरेट वेला नहीं कर पारे करो जरूर करो करना भी चाहिए बट उसमें स्ट्रेस लेनी के जरूरत नहीं है कि हम रात को नहीं उट पाते हैं या हमारा जो है एक नियम नी बन पारा तो जब आपका मन करें और एक आपके अकोर्डिंग या जो भी टाइम बनाना चाहते हो आप वो टाइम डिसाइड करिए पर करिए ज लिए यह है कि हमारे को हमारे गुरू जी के साथ जो हमारे गुरू के साथ जो connectivity है वह बढ़ानी है और सबसे बड़ी बात संद्री पार्ट हमेशा गुप्त करिए सेवा भी गुप्त होनी चाहिए और पार्ट वी अगर आप सेवा आप कर रहे और जो पूरी दुनिया में वह सबको पता है कि और अच्छा यह यह है जो सेवा करते हैं तो वह सेवा नहीं है मतलब सेवा तो आप कर रहे हो बट अगर आप में गुरू जी की पोस्ट पड़ी होगी तो पाठ और सेवा हमेशा गुप्त रखो तो मेरा तो यही एक सजेशन रहेगा कि सेवा हमेशा गुप्त रखो और जो भी आपको गरीब मिले एक चीज यह मुझे किसी अंकल नहीं बोली थी बड़े मंदर में कि अगर आप रेड लाइट पे खड़ें मेभी दिस इन आंसर तू मेरे मुझे निकल दिये हैं तो जब भी आप रेड लाइट पे होते हैं संगर जी और अगर कोई गरीब आता है आप से भीक मांगने के लिए तो हम ऐसे करते हैं चलो आगे तो प्लीज ऐसे कभी मत करिएगा अगर आप किसी गरीब को कुछ नहीं दे सकते ना संगर जी तो अगर चलव बन जाते हैं शवार कोफिकर वारे चलओ बन करते हो जब हम गरीब करने कदेखी आपर रेड लाई पे होक्त तो अगर मिल जिनadece तो प्लीज जरूर कुछ अपने हाथ से ध्यान करिएगा कि उनकी जो ब्लेसिंग्स होती है उसमें बहुत बरकत है टो ने नहीं है। पर परहों कि घुट करिएगे मीन थार है और उनकी घुट से और मैं मैं तो ng 0. 탐 डहीं दचायईता है वो दोनों हाथ मेरे सिर्पे रखके जो ब्लेसिंग देते हैं अगर आपकी घर में कोई भी जो भी काम करने आते हैं उनको कुछ ना कुछ खिला के भेजिए क्योंकि आपकी घर से दान जा रहा है और उनकी जो ब्लेसिंग्स हैं वह आप यह बहुत अच्छी रहेंगी अच्छा दूसरा यह था कि हैं कि जब हम कुछ गलती करते हैं संगर जी कुछ भी तो हम फटा फट गुरु जी के सामने जाके या उनकी सामने हुआ के अब करते हैं इते हैं के अहता है मुझतसक्त को अरहा है अब करूपकर फिरम्रा को खर दो जल्दी यह उना है के एक अब कर देना चावेशा उपने से कुछ जड़ी दोस्रिंगीision को भी और मिफने से कप एगा क्योंकि जब तक हम पास चीजों का बोज अपने सर पे लेकर गुमते रहेंगे ना तब तक हम आगे नहीं भड़ पाते हैं और जिस जिनकी भी बाते हम अपने माइंड में रखते हैं तो उन से ज्यादा हम उनके बारे में सोच रहते हैं तो इसलिए और जहां पर गुरुजी ने आपको लेके जाना है वहां पर जाने से आपको कोई नहीं रख सकता आपके लिए जो उन्होंने सोचा हुआ है वो गुरुजी के टाइम पर ही होगा इसलिए ना टाइम से पहले होगा ना टाइम से के बाद होगा इसलिए गुरुजी की जो जो जो सिच्वेशन हम होते ना तो हम यह सोचते हैं कि हम ही क्यों हमारे साथ ही ऐसा हो रहा है वर उनकी प्लैनिंग और हमें गुरुजी की रजा में राजी रहना है सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम उनकी रजा में राजी होना सीख जाए और अपना को सिखा लेना तो उ डिफिकल सिच्वेशन में हम फैस जाते हैं उसे हम कब भार निकल जाएंगे वह पता नहीं चलता दूसरा काफी सरी संगर जी आज कल मैं देखती हूं लाइव से टेली कास्ट करने लगे हैं बहुत अच्छी बात है यह तो बहुत अच्छा प्लाइटफोर्म है लाइव क्योंकि पता नहीं किस संगत को क्या अंसर मिल जाए तो इसलिए संगर जी अपना संग ज़रूर शेयर करा करिये और जैसे पीछे मेरे को काफी सारी संगत आंटी के और अंकल के भी पूंस भी आए और मैसेजिस भी आए कि आंटी आपका लाज संग हमने 8 डिसेमबर को दिय संगर देखा था और उसके बाद फिर आप आये नहीं और आप आया करिये अच्छा लगता है आप से आपका संग देख कि हमारे को आंसर मिलते है तो बड़ा अच्छा लगता है संगर जब आपको ऐसा फीडबाइट मिलता है और जहे नसीब मेरा कि गुरू जी मेरे मुझ स जो भी निक्वाल रहे हैं उनकी रजायव कि मैं खुदी बाल में सुनती हूं कि मैंने क्या लाइट संग में बोला था बट एक चीज मेरे को आप से बात करनी थी हाद जोड के रिक्वेस्ट है कि मैंने ये नोटिस भी किया है और खेर मैं अपने आपको भी ये चीज बोलत है प्राय कि जो नए संग आपके साथ होते हैं वह शेयर करिए क्योंकि रिपीटर संग के साथ सब बोल की हो जाते कि यह तो सेमी बोले जा रही है पहले वाला यह कुछ नया नहीं है अच्छा दूसरा अगर आप लाइफ संग कर रहे हैं ना संगत जी तो उसमें अपने बहुत डिफरेंस लगा क्योंकि जैसे पहले बात करते थे और उसके बाद लाइफ संग के बाद रहें कि अच्छा ने जैसे बात की मुझे लगा कि उनमें एहम आगया कि वह हम तो लाइफ संग करते तो इसलिए अगर आप लाइफ संग करते या ना तो वह गुरूजी की म करें बहुत अच्छी बात है आगे भी गुरु माराज कराते रहे और अपने जो एक्सपीरियंसे हैं वह आप शेयर करें और एहम मताने देना प्लीज अपने आप में और जब हम लाइफ संग की बात आ रही थी तो काफी संगरने का कि आउंटी और भी तो है वह तो डालते र की दिकलते हैं स्गया है और शुरू शेह से बच बच पन से ही मैं ऐसी रही हूं कि मैं भेर चाहल गां मैंने जबत्तखेशन में hen और नहीं जाती Heroes कि मैशीं और लाया नहीं कर दuitiveतखम और तक में देशन करना था की मैंना यहिए नहीं मैं जब सत्संग करने आओ तो मैं पास कुछ रेलेवेंट हो बोलने के लिए ताकि जो भी संगत जी मेरा टेलिकास देखिया है उनको कुछ मेसेज़ मिलें उनको कुछ आंसर मिलें को भी समेंट जोने पास कुछ दो अपने अपक बीसरी जोने मेसेज़ के विए करते हैं उनको जब हम अपने लाइफ में डॉपकरते हैं उनके जो बचन है और हम उसमें से 50 % भी अपनी याफ में संगत आपकर लेना तो हमाई लाइफ के बहुत सारे प्रालम्में ये प्राव मैं अपने पर्सनल एक्स्पीरियंस से बता रही हूं एक गुरुजी का तो बहुत बड़ा शुक्राना है बहुत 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 बड़ा शक्राना है कि काफी टाइम से यहां पर हमारे घर के पास ही एक आंटी रहते हैं उनके साथ कुछ मिसंडर्सेंडिंग होई थी मेरी और संद्त् Pharise जैना नहीं ह्काथा था तो घर्ली से जाना नहीं हो था खुए गहाताथी मरे में भी डिल्यों में बड़ा तृक्षिंग कि सथा कि तो गार्ट को कि किके साहिए सब्लाएं sब्रूनिक कि साहती हो और वह हम भाल रहती है लुचीरो पकुोज़ बढ़ ञाग और या हम कभी आपस में कभी बात भी करेंगे या नहीं कैसे होगा बहुत अपसेट भी रहे थी इस बात को रहें रहें बट फिर मुझे एक दो आंटियों ने समझाया कि गुरुजी जो टाइमिंग एना वह बेस्ट रहती है और अगर आपको कहीं किसी जगह नहीं जाने दिया तो वह आपकी बनाई के लिए है और जब गुरुजी ने करना होगा तो आपको वह रस्ता खोल दिया जाता है तो मेरी जो संगत आंटी हैं उन्होंने उन आंटी को जाके बोलागी आप जब सबसंगरते हो तो शीजल आंटी को भी बुलाया करो तो मैंने को बोला मैं का नहीं आप मंद बोलो आप मेरा तो नाम होत लिया करो जब उनके मन में आएगा और जब गुरुजी चाहेंगे तभी होगा तो आइस्टोप एविवान मैंने का मेरा नाम भी नहीं आना कि महां पे नहीं कोई उन्हांटी को जाके बोलेगा मेरे बारे में तो जब गुरुजी ने अगर लिखा होगा तो अपने आप थिंग्स विल फॉल इन प्लेस बारे में तो ऐसे काफी टाइम निकल गया और फिर एक दिन और आंटी का में पार स्पोन आया कि शीतल आंटी शाम को 6-8 सत्संग है सत्संग है हमारे गर और आपने आना है तो सच में संगत जी में को इतनी खुशी हुई उस दिन गुरुजी ने वह दर्बार अपना बक्षा मुझे और जो भी मिसंडरसेंडिंग्स थी वह सब क्लियर हुई और अब जो एक एट्मोस्फेर हमारा बन गया है आपस में वह इतना अच्छा हो गया है कि I feel so blessed कि time to time मुझे गाइ करते हैं अंटी रिन आंटी श्वेटा अंटी रूची अंटी बीरा अंटी इतनी प्यारी के संगते हैं उनको बता है कि मैं थोड़ी एमोशनल हूँ और में कैसे हमनोंने हैंडल करना है और जब भी मैं कुछ गलत रह पकड़ी होती तो मुझे सीजी रह पे ले आते कि यहा होता कुछ और है तो उसमें कन्फ्यूजन में गलत स्टेप उठा लेते हो तो अगर आपको गुरू जी आपकी लाइफ में कुई ना कोई ऐसे संगत को बेढ़ेंगे जो आपको सही गाइड करें तो इसलिए उनको प्लीज अपने लाइफ से बाहर मत जाने देना और जो भ जाने देना क्योंकि जो आपको आपकी तरह एक जो पता हो कि आप कैसे हो और आपके सुख दुख में आपके हेलो बोलने से ही वह पेचानजाए कि आप दुखी हो या खुश हो तो उनको तो आप अपनी लाइफ से बिलकुल जाने ही मत देना संजी सच में बता रही हूं मेरा यह पर्सनल एक्स्पियेंस है कि आपके साथ हमेशा खड़े हुए मिलेंगे और मेरे तो अंकल भी हसते हैं मेरे तो गुरुची ने कितनी भी फ्रेंड्स की है सारी एस नाम से ही है और जितनी भी संगत मेरे साथ जुड़े हैं 99% सब एस नाम से हैं सारी का सपना सोनिया सूमन सब आटिया हमारी तो बहुत बहुत शुक्रादा गुरुची कि आपने ऐसे संगत से जोड़ा जो सही रा दिखाते हैं अगर आपको कुछ समझा रहा है तो आप उसको किस तरीक के से लेते हैं आप तरीके से लेते हैं कि वह अच्छा है हैंसे कैसे फूल दकी होना होती कोने बोलने वाली पर यथा है समझती है या आप इसको इस टाइप से लेते हैं कि नहीं जो समझा रही है वो मेरी बले के लिए तो अगर आप उस पर चलते हैं उस पर अमल करते हैं तो वो गुरुजी की गाइडेंस होगी और सही रहा आपको दुरूर दिखाई जाएगी तो यह कि लिए था बिफोर आए एंड माय सत्संग मन में जो अभी भाव आरे कि दिन में प्लीज पांच मिनेटी थोड़ा सा टाइम निकाल किये अपना टाइम स्पेंड करा करिये गुरुजी के साथ विशक फाइव मिनेटी आप मंतर चाप करिये मंतर चाप में बहुत शक् केसे देखें जो मंतर चाप सिर्फ मंतर चाप करने से कैंसर ठीक हो है अभी पीछे मेरे अंकल के साथ में गए भी थी अपोलो हॉस्पिटल और वहां पर हमने एक अंकल कैंसर पेशेंट हैं उनके लिए हमने आईश्यू के बाहर बैटके मंतर चाप किया और आदे गंटे का मंतर चाप था संगर जी बिलीव मी जब वह डॉक्टर अंकल वहां पर गए थोड़े ओल थे तो जब मेरी उनसे पाहत हुई तो मैंने का अंकल कैसे हैं इनकी तबर कैसी है के रहे हैं आप अभी क्या कर रहे थे भाल बैटके तो मैंने का जी हम गुरू जी को किये फॉल्व का कुछ पता रहे थे हैं इतनी इंप्रूव्मेंट हो गई है एंड इस आउट ओफ डेंजर लख लख शुक्राना गुरू जी का बहुत बहुत शुक्राना मालिक का कि उनकल को सेकेंड लाइफ ब्लेस करी पीछे सोनाली अंटी आया थे घर पर और गुरू जी के लिए ब्लेस के देकेंड़ अंकल को दे जारे लुक्ता वाद्स अंटी को किया रहे तो फ्लीज यह लेके जाईए गार इगया और जी के पता वीजोवरा ब्लेस चलेगए और भेश रखने और बखने गर्वाद के अपन सब ठीक होगा शीरिज मुज इतनी खुशी हुई जब अ बच्चों के चेहरे पे इतनी खुशी इतना शुक्राना की उनके पापा को ब्रेस्ट करी न्यू लाइफ और बुरुजी सब को ब्लेस्ट करें अपनी सारी संगत को वो बहुत प्यार करते हैं कि अगर मेरे से किसी भी बात से किसी को भी भूरा लगा तो प्लीज मेरा कभी किसी को भी बात बुरी लग जाए तो प्लीज माफ करें और शुक्रादा गुरुजी का आज नुँएर का मेरा फिर्सत संग था और जो बार में संगर जी जॉइन है उनको हैपी नूँ यर गुरुजी आप सबको ब्लेस्ट रखें सेफ रखें उनका शुक्राना कि 2020 से हमाई को सेफ ली 2021 में ले आए और सब अपनी अपनी लाइफ में खुश रहें जिनकी जॉब्स निये गुरुजी उनको अच्छी सी जॉब्स दिलवाएं और जिनको जो भी हेल्थवाइस प्रावलों में गुरुजी उनको ब्लेस करें और हेल्दी रखें और गुरुजी की कृफ़ा हुई तो आगे मैं फिर जरूर अपना सच्छन शेयर करूंगे आपके साथ थांक्यू सो मच पर ओल्दी फीडबैक्स आइगेट लाइफ सच्छन के बाद में बोलना तो नहीं चाहिए बद फिर भी आपके साथ शेयर करूं साथ सो आट सो मेसिजज होते हैं और मेरी कोशिच यह रहती है कि मैं सब को आंसर करूं अगर कोई संगत को मेरी आंसर ना कर ओ तो आपके सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपना मंत्र जाप करते रहिए गा गुरुजी का सिमरन कभी मच हो ना गुरुजी का दामन कभी मच हो ना संगर जी सेवा शिमरन ते सत्संग यह तीन ऐसा पकड़के रखि और मंत्र जाप बहुत पावरफुल है इनको आप दिन में एक बार तो एक नियम बना लिजे कि हमने मंत्र जाप तो करना ही करना है और और जो घर में जोद जरूर जलाईए सुबहा के टाइम में और संध्या के टाइम पर जरूर जराया करिए गुरुजी की जोद घर में जलना बहुत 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 ब्लेस्ट अगर मैं घर पर नहीं होती हूं तो या तो मेरे बेटी या पापा चला देते हैं बट घर में जोद जरूर जलती है तो इसलिए आप से भी हाज हो के रिक्वेस्ट है सुबह जब अर्ली मॉर्निंग का जो टाइम होता कि अपने जोद मंदर में जलाया करिए और संद्य के समय जब जोद जलाते हैं तो हो सके तो जिसे वह साथ से आठ बड़े मंदर का लाइब आता है मंतर जाप वहीं चलाए दिया तो बहुत बहुत ब्लेस्ट होती है तो प्लीज अपने घर पे जोद भी जलाये गुरू जी अपके घर में पॉजिटिविटी रहे सब ब्लेस रहे आप सब सुखी रहे हेल्दी रहे इसी के साथ ना आज का सदसंग दो करती हूं जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी अनंतंग शुक्राना और गुरू जी की कृपा हुई तो आगे अपना सदसंग ज़रूर आपक